इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं BLS E services limited के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर थ्री के जो नंबर है वो जस्ट अभी पब्लिश कर दिए हैं। तो डिस्कस करेंगे कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट, सारे अर्निंग्स जो है वो लैक्स में इन करोड़ में बात करने वाले हैं हम लोग। क्वार्टर थ्री का डेटा है, टू का है, देन दिसंबर 2022 की अर्निंग्स थर्ड रो में है, जो पिछले साल की कंपनी की क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स है। तो टोटल अगर इनकम की बात करें तो ईयरली बेसिस पे इनकम कंपनी की 70 करोड़ से 72 करोड़ पे आ गई और क्वार्टरली 81 करोड़ से 72 करोड़ पे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो इनकम काफ़ी हद तक कम रही है और ईयरली बेसिस पे नॉमिनल सी ग्रोथ हमें 2-3 करोड़ के अप्रॉक्स देखने को इस बार मिल रही है। टोटल अगर एक्सपेंसेस की बात करें जो कि होते कंपनी के टोटल खर्चे, तो ईयरली खर्चे 61 करोड़ से 62 करोड़ पे आ गए और क्वार्टरली 69 करोड़ से 62 करोड़ पे। जिस तरीके से क्वार्टरली इनकम कम रही तो क्वार्टरली खर्चे कम रहे, ईयरली इनकम बढ़ी तो एक्सपेंसेस भी थोड़े बहुत हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं आफ्टर ऑल एडजस्टमेंट प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ। तो दिसंबर 2022 में 12 करोड़ के अप्रॉक्स लॉस हुआ था कंपनी को, इस बार 7 करोड़ का काफ़ी ज़बरदस्त प्रॉफिट हुआ और क्वार्टर टू में 9 करोड़ के प्रॉफिट थे वो इस बार 7 करोड़ पे आ गए। तो क्यू ऑन क्यू इनकम कम रही तो कंपनी के प्रॉफिट भी दो ढाई करोड़ के अप्रॉक्स कम देखने को मिल रहा है, बट ईयरली बेसिस पे काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस इस बार हमें देखने को मिल रही है। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा ईपीएस में। नेगेटिव का 2.07 ईपीएस था दिसंबर 22 में, इस बार पॉजिटिव का 1.12 क्योंकि इस बार कंपनी को प्रॉफिट हुआ और क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रॉफिट कम रहे तो ईपीएस भी 1.27 से 1.12 पे। तो ओवरऑल देखेंगे तो ईयरली परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रही है। तो आपके पास BLS E SERVICES के कितने शेयर्स है कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।